दोस्तों, इंडिया की सबसे बड़ी कमर्शियल व्हीकल बनाने वाली कंपनी ने लॉन्च कर दिया यहाँ पर अपना ज़बरदस्त पिकअप ट्रक। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Tata motors की। Tata motors ने यहाँ पर लॉन्च कर दिया है, सबको चौंका दिया है। यहाँ पर Tata motors ने लॉन्च कर दिया Tata Intra V seventy pickup. लोग इंतजार कर रहे थे कि टाटा के v50 के बाद v60 आएगा, बट टाटा ने एक कदम आगे बढ़ते हुए लॉन्च कर दिया V70। अब इससे क्या होगा कि अशोक लेलैंड और महिंद्रा की बहुत ज़्यादा दिक्कत आने वाली है, क्योंकि जो ये V70 pickup है ये बहुत ही ज़बरदस्त पावर, बहुत ज़बरदस्त ग्रॉस व्हीकल वेट, फ्यूल और इंजन माइलेज, सारी चीज़ें इसमें बहुत ज़बरदस्त है। बहुत बड़ी लोड बॉडी और बहुत ही आपको बहुत ज़बरदस्त चीज़ें इसमें मिलने वाली है। दोस्तों, वीडियो में पूरी डिटेल में बताने वाला हूँ इसका एक एक चीज़ आपको नई लॉन्च हुई पिकअप के बारे में। ये इतना डिटेल वीडियो आपको कहीं नहीं मिलेगा, वीडियो पूरा अंत तक देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि ऐसी जानकारी आपको और कहीं नहीं मिलेगी। दोस्तों, सबसे पहले इसकी जो इंजन की बात करते हैं तो इसके इंजन में यहाँ पर आपको चौदह सौ सतानवे सीसी का डीजल इंजन देखने को मिलेगा, जिसका जो यहाँ पर नंबर ऑफ सिलेंडर्स की बात करूँ तो चार सिलेंडर वाला यहाँ पर B S six diesel engine यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों, मैक्सिमम पावर की बात करें तो इस इंजन में आपको 80 हॉर्स पावर की मैक्सिमम पावर देखने को मिलेगी और इसमें आपको 220 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिलेगा। यहाँ Tata motors ने सिंगल ड्राई प्लेट क्लच लगा के दिया गया है। गियर बॉक्स की बात करूं, क्यों, क्योंकि गियर बॉक्स किसी भी पिकअप में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ रहती है, तो इसमें आपको फाइव स्पीड वाला गियर बॉक्स देखने को मिलेगा, जिसमें पांच फॉरवर्ड और एक रिवर्स गियर का ऑप्शन रहेगा। दोस्तों, इसमें जो गियर्स की शिफ्टिंग होगी ये केबल्स के थ्रू होगी, जिससे ड्राइवर को बिल्कुल भी थकान नहीं होगी, बिल्कुल भी उसको एफर्ट नहीं लगाना पड़ेगा। इस पिकअप की जो मैक्सिमम स्पीड रहने वाली है ये 80 किलोमीटर पर आवर की मैक्सिमम स्पीड से भाग सकेगी। दोस्तों, इमिशन नॉर्म्स इसके बी एस सिक्स रहने वाले हैं और फ्यूल टाइप इसका डीजल रहेगा। इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करूं तो यहाँ पर 35 लीटर का आपको फ्यूल टैंक देखने को मिलेगा। दोस्तों, इसके कुछ और हाईलाइट्स के बारे में बात करें कि इसमें आपको क्या-क्या और फीचर्स देखने को मिलेंगे, तो टाटा का जो नया Intra V seventy launch हुआ है इसमें जो मेन फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे, इसमें आपको यहाँ पर एयर कंडीशनर वाला मॉडल मिल जाएगा। इसके अलावा मोबाइल चार्जिंग वाला यहाँ पर पॉइंट मिल जाएगा, बोतल होल्डर यहाँ पर देखने को मिलेगा और आपको मैगजीन होल्डर भी इसमें देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, इसका जो माइलेज और प्राइस की बात करूँ तो इसका जो प्राइस रहेगा ये लगभग आपको आठ लाख रुपीज़ के एक्स शोरूम प्राइस में ये मिल सकता है। और इसकी माइलेज की बात करूं तो इसमें आपको लगभग तेरह से पंद्रह किलोमीटर पर लीटर का माइलेज देखने को मिलेगा। दोस्तों, अब बात करते हैं इसकी लोड बॉडी साइज के बारे में।
इसकी लोड बॉडी की बात करूं तो यहाँ पर आपको बहुत ज़बरदस्त, बहुत बड़ी लोड बॉडी मिलने वाली है। आपको मैं जो लोड बॉडी की लेंथ और विड्थ बताऊंगा वो फीट में बताऊंगा, क्योंकि बहुत सारे दर्शक मुझे comment करते रहते हैं कि आप लोड बॉडी की लेंथ और विड्थ फीट में बताइए। दोस्तों इसकी जो लोड बॉडी की लेंथ रहेगी Tata Intra V seventy pickup की लोड बॉडी की लेंथ आपको 9.7 फीट, जी हाँ दोस्तों आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, लगभग आपको 9.7 फीट लंबी और चौड़ाई की बात करूं तो 5.7 फीट चौड़ी, यहाँ पर इतनी बड़ी लोड बॉडी आपको देखने को मिलेगी जो अभी तक किसी और पिकअप में आपको देखने को नहीं मिलेगी। दोस्तों इसकी पेलोड कैपेसिटी की और इसकी जीवीडब्ल्यू कैपेसिटी की बात करें तो इसका जो जीवीडब्ल्यू रहने वाला है, ये जीवीडब्ल्यू रहने वाला है इसका 3210 केजी, यानी कि 3.2 टन के ग्रॉस व्हीकल वेट कैपेसिटी के साथ ये पिकअप आने वाला है। और इसके पेलोड कैपेसिटी की बात करूं कि इसमें आप कितना पेलोड लेके जा सकते हैं तो 1700 केजी यानी कि 1.7 टन तक का पेलोड आप इस पिकअप में लेके जा सकते हैं। दोस्तों वारंटी की बात करूं, क्योंकि पिकअप में वारंटी सबसे मेन रहती है, तो यहाँ पर आपको दो साल या बहत्तर हज़ार किलोमीटर की वारंटी देखने को मिलेगी। इसमें Tata motors आपको एडवांस फीचर्स देगा, जैसे कि गियर शिफ्ट एडवाइजर हो गया, एफी स्विच हो गया, ऐसे फीचर्स आपको इस पिकअप ट्रक में देखने को मिलेंगे। दोस्तों आपको ये पिकअप ट्रक कैसा लगा आप हमें comment सेक्शन में बताइए। इसमें ब्रेक्स की बात करूं तो इसमें आपको हाइड्रोलिक ब्रेक्स Tata motors लगा के देगा। बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही इफिशियंट ब्रेक्स रहते हैं, आपको बहुत बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। और इस पिकअप की ग्रेडेबिलिटी भी बहुत अच्छी है, लुक भी अच्छी है और इसमें जब ड्राइवर बैठता है तो बहुत ज़्यादा कंफर्ट रहता है। और ये पिकअप इंडिया में बहुत ज़्यादा ऑलरेडी पसंद की जाती है। दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए आप लोगों का धन्यवाद। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वीडियो को देखने के लिए फिर से आपका एक बार बहुत बहुत धन्यवाद।